हेलो एंड जेहिंद गईज स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब जैनल ग्यान दे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्ते यहाँ पर जानकारी दिने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दीजे क्योंकि आपके लाइक करने से काफी मोटिवेशन मिलता है और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन भी ओन कर लीजे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है अब चलिए पोइंट पर आते हो इसके बार में बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप जो वीडियो में देख पा रहे हैं हमारी ओफीशल वैपसाइट जो पसग्यान डोटी ने इसका लिंक को वीडियो के डिस्कप्शन में दिया है जैसे आप लिंक ओपन करेंगे तो आपके समने इस बरते की जानकारी आजाएगी जहाँ पर आपको जानने को मिलेगा कि जूने टेकनिशन प्रिंटिंग के लिए 14 वैकेंसी निकाली गई है MP में आपकी पोस्टिंग होगी केंड़ेट इसमें आल इंडिया से अपलाई कर सकते हैं आप लोग इस फर्म को 14 नॉमबर 2022 तक भर पाएंगे अपलाई करने के लिए आप से फुल टाइम ITS सर्टिफिकेट जो की चाए NCVT से हो या फिर SCVT से दिये गए ट्रेड के अंदर जो यहाँ पर ट्रेड दिये गए है अगर आपके पास यह वाली क्वालिफिकेशन नहीं है तो दूसरा विकल्प आपको यह दिया कि आपके पास फुल टाइम डिप्लोमा हो प्रिंटिंग टेक्नोलोजी के अंदर तो आप तब भी इसमें अपलाई कर सकते हैं तो यह सब जानकारी आपने यहाँ पर चेक कर लेनी है और अगर आप इसका नॉटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं आप official notification के उपर click करके ये notification डाउन्लोड करके इसके बारे में जानकरी यहां से भी ले सकते हैं इसके बाद में अगर आपका interest है और आप इसमें apply करना चाहते हैं तो आपको जो link दिया है apply online इसके उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद ये website आपके सामने आजाएगी अब आपको क्लिक एर फोर न्यू रेश्टन यहाँ पर क्लिक करना है तरह आपके सामने रेश्टन का पेज आजाएगा अब आपको यहाँ पर आपका first name 10th की mark sheet के नुसार enter करना है इस नाम को दोबरा डाल करके verify करना है आपका middle name है तो डाल दीजे ने तो खाली को दोबरा डाल करके आपको verify कर देना है अपना mobile number देना है इस number को दोबरा डाल करके आपको यहाँ पर enter करना है कोई अन्या number देना चाहते है phone का वो भी आप यहाँ पर दे सकते नहीं तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते है फिर आपको यहाँ पर आपकी email ID का सिर्फ address ही जैसे कि मेरी email ID का address है यह वाला और यह किस domain पर है अब वो आपको select करना है जैसे कि मेरी email ID gmail.com पर तो मैं यहाँ से gmail.com select कर लेता हूँ इसी परकार से आपको यहाँ पर आपका domain select करना है and then यहाँ पर इस email ID को दोबरा डाल करके आपको verify करना है इस बार कोई domain name select करना क्या अभी सही है और फिर यह security code enter करने के बाद पूरी तरीके से सियोर हो करके save and next पर click करना है now guys मैं आपको देने वाला हूँ एक special जानकारी जो की obviously jobs के बारे में यह है और इस जानकारी को जान करके आपका दिल गदगद हो जाएगा जी हाँ आपने सही सुना कैसे होगा यह मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ basically जैसा कि आप इस form को भर रहे है तो इस form को भरने में आप लोग काफी सारा wait करेंगे फिर यह exam देंगे उसके बाद में decide होगा कि आपका might के अंदर नाम आता है या फिर नहीं आता है और कई बार ऐसा हो जाता है कि आपका नाम भी आ है और फिर किसी तीसरे agent के थुरू आपसे पैसे की मांग की जाती है तो यहाँ पर इस सभी चीजों से छुटकारा आपको इस जानकारी के मादियम से मिलने वाला है वो कैसे जैसे कि यहाँ पर रिलेवल बाई एन अकैडमी है यह एक job hiring company है यानि कि इसके मादियम से बड़ funding कितनी है कितने लोग इसमें काम करते तो बेसिकली अगर आप चाहते कि मैं पेटियम के अंदर job करू वो भी किसी बिना skill के बिना किसी registration fees के तो वो कैसे possible है वो यहाँ पर 100% possible है रिलेवल बाई एन अकैडमी के मादियम से तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको link दिया है register का वीडियो का description में अगर आप इस link को open करेंगे आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसा interface आजएगा आपको क्या करना होगा आपको simply एक test देना है वो test आप free में दे पाएंगे और आप चाहिए जितनी बार चाहिए उसको दे सकते है अगर आपका reliable score जिसको आपका एक result लगता है उ उसमें अच्छा score आता है तो फिर आपको पेटियम खुद अप्रोच करेगा आपका एक छोटा सा interview होगा जो चाहिए आप जैसे चाहिए देना चाहिए दे सकते हैं उसके बाद में आपको directly job मिल जाएगी जिसकी सुरुवाती salary आपकी 4 लाग पर यान के सालाना आपको 4 ला से देंगे टेस्ट आप mobile से देंगे घर बैटे कहीं आपको जाने क्या सकता नहीं है और इनके courses भी है आयाने कि आप उस courses के मातियम से अपनी preparation कर सकते हैं और preparation करके आप test को दे सकते हैं जिससे कि आपका first time के अंदर ही selection हो जाए अगर first time में नहीं भी होता तो फिर आप इसम पूच में जोब को ढूण रहे हैं या फिर किसी भी तरह की जोब पाना चाहते हैं लिंक मैंने आपको वीडियो को description में दिये हैं कोई सवाल डाउट हो तो पूछ लीजेगा अब आपका ररेश्टन हो चुका है और आपको ररेश्टन number and password की जानकारी यहां पर दी गई है सेम जानकारी आपको email और message के मादियम से send कर दी गई है इस section के अंदर आपको आपका photo and sign upload करना है आपको यहां पर choose file के उपर click करना है और जहां पर भी आपका photo है वो आपको upload करना है मैं आपको बता दू कि आपके photo का size 20 से 50 के बीच में रहना चाहिए तब ही वो upload हो signature का size आपका 10 से 20 के बीच में रहना चाहिए तो आप यहां पर इसको open कर लिए open करने के बाद आप यहां पर tick करेंगे then यहां पर आपको next पर click करना है next के उपर click करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface आजएगा अब आपको यहां पर category select कर लिए जो भी आपकी cost category है and then यहा 40% से जादा है तो आपको yes करना है नहीं तो no कर दीजिए then यहां पर कुछ सवाल दिए जो कि उन्हीं के लिए लागू होगे जो कि विकलांग है जो सभी को answer करने है वह आपका कि आपका क्या religion है तो जो भी आपका religion है वो आपको select कर लेना है फिर आप से पूछे कि कि आप religious minority community से बिलोंग करते है अगर हां तो yes नहीं तो आपको no करना है और यह आप ही को पता होगा कि आपकी caste religious minority में आती है या फिर नहीं आती है कि आप एक्सर इसमेन है अगर हां तो yes नहीं तो आपको no करना है फिर आपको nationality में इंडिया नहीं रखना है और state to which center of exemption बिलोंग आपकी do b यह आप select करेंगे पहले day फिर यहां से आपका जो month है वो और फिर जो आपका year है वो भी आपको select कर लेना है gender आपको अपना select करना है क्या आप जुडवा भाई बहन हो अगर हां तो yes नहीं तो आपको no करना है अगर आप जुडवा भाई बहन हो तो yes करेंगे और पिर आपको name of आपके twin यान के जुडवा का बताना है कि आपका जुडवा का नाम क्या है और उसका gender क्या है marital status बताना है married unmarried जो भी आपका status है and then यहाँ पर आप अपने father का name enter करेंगे पूरा नाम आपको enter करना है आपकी माताजी का नाम यहाँ पर enter करना है correspondence address यानि के present address तो जो भी आपका present address है वो address आपको यहाँ पर लिखना है district आपकी जो भी है वो district आपको यहाँ पर enter करनी है तो चलिए हम यहाँ पर इसको enter कर देते हैं इसके बाद आपको यहाँ से आपकी state सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पर आपको आपका pin code डाल देना है फिर आता है कि same as correspondence address यानि कि अगर आपका correspondence यानि कि present और permanent address अगर same है तो आप यहाँ पर टिक कर देंगे फिर यहाँ पर आपको select करना कि कौन से address पर आप अपनी application fees की GST invoicing यान के GST जो fees की सिलिप है वो भेजना चाहते है वो आपको idea यह है and then यहाँ पर आप date of passing देगे गयान के कब आपने qualification अपनी पास कर ली थी इस परकार से इसको देने के बाद आप यहाँ पर आपकी percentage लिख देंगे और आपकी class क्याती वो भी आपको select कर लेनी है फिर आता है full time diploma अगर आपके पास full time diploma है और आप इसके माधियम से apply करें तो आपको यह select कर लेना है नहीं तो आप इसको essay रहने दीजे क्योंकि दोनों चीज कंपलसरी नहीं है कोई एक qualification आपके पास होने चाहिए अगर आपके पास graduation भी है तो आप यहाँ पर graduation की qualification का नाम दे करके जैसे की BA जो BTEC, BSA जो BA आप लिख देंगे और बाकी की जानकारी same way में दे देंगे जैसे की data passing percentage और आपकी class फिर आता है experience तो experience इस पर compulsory रूप में नहीं माँगा तो आप इसको खाली छोड़ दीजे इसके बाद language यान कि कौन कौन सी language आपको आती है वो language आप यहाँ पर लिखेंगे और बताएंगे कि मुझे पढ़नी आती है लिखनी आती है और बोलनी आती है यान कि अगर आपको तीनों चीज़ा आती है तो आपको तीनों के ऊपर टिक करना है फिर अगर आपको कोई second language भी आती है वो language आप यहाँ पर लिखेंगे और उसका status बताएंगे कि मुझे पढ़नी आती है, लिखनी आती है और बोलनी आती है इसके अलाव अगर आपको कोई और तीसरी language भी आती है वो language लिखेंगे और उसका status भी आप बता देंगे फिर आप यहाँ पर save and next के उपर click करेंगे इसके बाद आपके सामने आपके form का preview आजएगा यानि कि आपने जितनी भी जानकारी भरी है वो सभी आप यहाँ पर verify कर सकते है आपको इन सभी को verify करने के बाद यहाँ पर I agree पर click करना है वो आपको upload करना है मैं आपको यहाँ पर इसको upload करके दिखाता हूँ यहाँ से open करता हूँ और फिर आपकी file इस पर कर से यहाँ पर upload हो जाएगी दैन आता है आपका hand written declaration यारे इनके हाथ दुआरा लिखावा declaration अब इसमें declaration में आपको लिखना क्या है मैंने जो link दिया है वीडियो के description में हमारी website का एक बार आपको फिर से open करना है और आप यहाँ पर देखेंगे hand written declaration की heading तो यह जो line है यहाँ से लेकर करके यहाँ तक यह line आपको correct अगर्ज के उपर लिखनी है blank paper पर और यहाँ पर आपको name of the candidate के जिंगे पर अपना नाम लिखना है नीचे आपको signature करने है इस image को scan करना है और करने के बाद में आपको यहाँ पर इस file को upload कर देना है and then यह security code fill करके आपको save and next पर click करना है अब guys आपके सामने आपकी fees का amount आ जाएगा आपको verify करके security code enter करना है and submit पर click करना है इसके बाद आपको payment के page पर transfer किया जाएगा आप यहाँ पर जो विकल्प आपको दिये गए है इन विकल्प messages भी माधियम का इस्तमाल करके fees को जमा करना चाहिए कर सकते है तो जैसे आप अपनी application fees जमा कर देंगे आप अपने form का final print out ले पाएंगे इस परकार से आप लोग BNP देवास junior technician online form 2022 को भर पाएंगे I hope यह process आपको पसंद आया होगा So thanks for watching, जै हिंद